नमस्का दूस्तों मैं वैब आपका और जान अकड़ी मैं स्वागत करता हूं एंगुलर मेजरमेंट के लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं जैसे साइन बार है एंगल डेकर है युनियर्सल बेवल प्रोडेक्टर है स्पिरिट लेवल है और किनलो मेटर है तो देख लो तो आपका जो एंगुलर मेजरमेंट का पूरा आपको समझ में आ जाएगा अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगते तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलिए तो आपकी वीडियो की तरफ बढ़ते है कि किल्नोमेटर बेसिकली हाई क्या है उस यहां पर एक रोटरी मेंबर है आप देख सकते हो यहां पर टाइप अरेंजमेंट है तो वह क्या होता है यह पूरे इसमें डायरेक्शन में ऐसे मूह होता है फिर यहां पर एक सर्कुलर स्केल है जहां पर आपका मार्किंग है फिर यहां पर एक आपका स्पिरिट लेवल ह ठीक है spirit level में यहाप आपको vapor bubble है यहाँ पर bubble है रोटरी मेंबर तो यह तो उसके parts हो गए कि एक housing है housing में base है rotary member है यहाँ पर बबल है यहाँ पर circular scale है यह तो उसके construction का part हो गया लेकिन kilometer basically के लिए क्या kilometer इजे special application of spirit level spirit level का उन्होंने special application बनाया उसको क्या कहते है kilometer कहते है तो इसका अगर use करने आपको तो कैसे करना पड़ता है कि यह जो bubble है यह bubble को क्या करना आपको center में रखना है तो अभी इसका अब जब किसी part को अब इसके measure करने के लिए रखते हो तो क्या करना पड़ते है आपको यह rotary member उसको adjust करना है ऐसे adjust करना है आपको कि यह bubble क्या होना चाहिए center में आना चाहिए bubble में spirit level के center में आ गया है तो आपको रूपना है और यह जो arrow जहां रहेगा वह reading आपको लेना है ऐसे इसका application रहता है तो मैंने यहां पर डाइग्राम बनाया आप देख सकते हो कि एक ऐसा included angle है वह included angle मुझको निकालना है इसके लिए मैंने क्या किया यह जो जो reading रहेगी वह reading मैंने note down की तो मेरी reading कितने आई थीटा आई बाद में फिर मैंने क्या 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 वापस यह बेस क्या क्या यह जो inclined surface है इसके उपर रखा तो जो reading आई तो वह क्या थे मेरी fire reading थी तो मुझे आभी angle निकालना है यह जो अलफा एंगल है वह अलफा अंगल अगर निकालना है मुझे तो क्या करना पड़ेगा अलफा इस इकल टू 180 डिग्री वह ने डिग्री कैसे एक horizontal लाइन जो रहेगी उसका वह total angle कितना रहता है आपका 180 डिग्री रहता है 180 डिग्री माइनस यह थीटा प्लस पाई करो 180 मेंसे यह दोनों का जो एडिशन रहेगा वह माइनस करतो आपका यह जो एंगल एंगल आपको मिल जाएगा अभी यह जो किल्नोमेटर है इसका यूस कहाँ पर अगर कंसिडर करो किसी जौब है आपका एक बहुत बड़ा जौब है जिसका आपको क्या करना है कैस inclineded surface है उसका आपको क्या करना है अंगल निकाल नुकालना है यह आंगल निकालने के लिए आप क्या सकते हो किल्योंडी इसके में सब्सक्राइब में बहुत बड़ा cutting टूल ए उसके लिए इसकेous कर सकते हो बाद में फिर जिग बोरिंग मशीन है, जिग बोरिंग मशीन पर आपको क्या करना है, वर्कपिस सेट करना है, ठीक है, तो वर्कपिस सेट करने के लिए भी क्या कर सकते हैं, आप किनलोमिटर का यूज कर सकते हो, सेम ग्रांडिंग मशीन का टेबल है, किसी वर्कपिस को क्या करना है आपको incline में De bis England में grinding करना है तो grinding मेंशन पर क्या कर सकते है और इसका यूज कर सकते हो और साथ ही साथ included जiają रहे वह निकालने के लिए लगभे आप यूज कर सकते हो यह यह से टोटैल किनलोमिटर था पहले आपको क्यां दोनों डियाग्राम निकालना एक्जाम में यह भी डाइग्राम निकालना है और यह भी डाइग्राम निकालने चार मार्क प्रेले क्वेशन आएगा तो पहले पहला वर्ड आपका आना चाहिए कि km special application of spirit level बात में पहले इसका इंक्लूडर क्या है यह सर्फेस पे रखा फिर रोटरी मेंबर को ऐसे इड़्जेस किया कि मेरा με्रा बबल सेंटर में आना चाहिए फिर वापस इसको ये सर्फिस पे रखा, रोटरी मेंबर को एडजस किया और बबल को सेंटर में प्लेस किया, फिर यह फॉर्मूला लिखना है, आलफा इस इकल तो वाट, 180 माइनस थेटा प्लस 5, ऐसा यह वीडियो था था, थैंक यू